Hi everyone, welcome to the food library. मैं हूं आपकी होस्ट रेखा। फ्रेंड्स, मॉनसून आ चुका है और बारिश के बूंदों के बीच अगर हमें कुछ ऐसा स्नैक्स खाने को मिल जाए जो बहुत ही टेस्टी होता है और मिनटों में बनकर तैयार हो जाए, तो वही आज हम बनाने वाले हैं, जिसका नाम है onion rings. फ्रेंड्स, इसका जो मेन पार्ट होता है वो है इसकी क्रिस्पीनेस। पकौड़े अगर क्रिस्पी नहीं होंगे तो उसका खाने का कोई मज़ा नहीं है। तो इसी पे हम आज बात करने वाले हैं और बनाने वाले हैं कि इस ये क्रिस्पी कैसे हो सकते हैं, क्योंकि कई बार हमें पकौड़े, कोई भी स्नैक्स बनाती बारी हमें ये प्रॉब्लम आती है कि वो क्रिस्पी नहीं हो पाते हैं। तो आज हम इसी के बारे में बताएंगे कि हम इसमें क्या डालें जिससे कि हमारे जो ये onion rings हैं वो क्रिस्पी बने। उसे स्टार्ट करने से पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कीजिए और बेल बटन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो सबसे पहले हमें इसे बनाने के लिए दो से तीन प्याज चाहिए। अगर आपको ज़्यादा बनाने हैं तो आप ज़्यादा प्याज भी ले सकते हैं। प्याज मैंने मीडियम साइज़ में लिया है, इससे हमने छील लिया है और अब इसके हम स्लाइस कट करेंगे जैसा कि मैं कर रही हूँ। इसी तरीके से हमें स्लाइस कट करने हैं, ज़्यादा मोटे और ना ही ज़्यादा पतले होने चाहिए। अब हम इन स्लाइस के रिंग्स निकाल लेंगे, थोड़ा सा प्रेशर देके, और ये रिंग्स निकल जाएंगे। तीन से चार रिंग्स निकलेंगे। उसके बाद में इसका साइज़ छोटा हो जाएगा, तो आप इसे किसी सब्ज़ी में भी काम में ले सकते हैं जो बचा हुआ पार्ट है। ये हमने सारे रिंग्स निकाल लिए हैं, कुछ छोटे हैं और कुछ बड़े हैं, वो प्याज के साइज़ पे डिपेंड करता है। सारे तैयार मैंने कर लिए हैं, इसको हम एक साइड रखेंगे। और अब हम लेंगे एक कप बेसन। बेसन आप पतला या मोटा कुछ भी ले सकते हैं। इसके बाद में मैंने डाला है आधा कप मैदा। मैदे से ही ये क्रिस्पी बनेंगे। मैदा डालना बहुत ज़रूरी है इसमें, अगर आपको पकौड़े क्रिस्पी चाहिए। उसके बाद में हमने आधा टेबलस्पून अजवाइन डाली है, थोड़ा सा हमने इसमें तेल डाला है एक टेबलस्पून के करीब। इसके बाद में हमने इसमें लाल मिर्ची डाली है। इसे अच्छी तरह से हम मिला लेंगे। एक कप मैंने पानी यहाँ पर लिया है और इसे अच्छे से विस्कर से घुमाते हुए इसका एक स्मूथ बैटर तैयार करना है। इसमें कोई भी लम्स नहीं होना चाहिए फ्रेंड्स।
एक कप पानी मैंने इसमें डाल दिया था और अब मैं इसमें डालूंगी एक टेबलस्पून मलाई। मलाई इसमें बहुत ही अच्छी लगेगी,
तू काउंटिंग सुना।
सुनाओ कहाँ से?
टेक्सचर भी अच्छा आएगा इसका और टेस्ट भी अच्छा आएगा।
इकतीस से सुना।
बाकी ये है ऑप्शनल,
अड़तीस,
तेरी काउंटिंग पे
अगर आप डालना
छत्तीस, सैंतीस,
विश्वास मत करो।
चाहें तो डालें, ना डालना चाहें तो ना डालें।
अड़तीस, पैंतीस, चालीस, बयालीस, तिरालीस, चौवालीस, चालीस, छियालीस, सैंतालीस, सैंतालीस,
इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे। एक छोटा पिंच मैंने यहाँ पे बेकिंग सोडा लिया है, इसे हम मीठा सोडा भी कहते हैं। ये जो सारी चीज़ें मैं आपको बता रही हूँ ये डालनी बहुत ज़रूरी है, इसी से हमारे जो पकौड़े होते हैं उनकी क्रिस्पीनेस आती है।
तो खराब होता नहीं है।
अब हम लेंगे ब्रेड क्रम्स।
अगर आपको ये रेसिपी चाहिए तो आपको
ब्रेड क्रम्स मैंने यहाँ पर एक बड़ा बाउल भर के लिया है। इसे आप चाहें तो घर पे बना सकते हैं।
वो मोटी वाली साइड से रबड़ टूट जाएगी या कितने
आप नीचे मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये ब्रेड क्रम्स बनाने का रेसिपी चाहिए। अगर चाहिए हो तो आप मुझे प्लीज़ लिख कर बताइएगा। इसके बाद में हमने जो बैटर बनाया है उसमें हम एक एक करके रिंग्स इसमें डुबोएंगे। और ये देखिए, आप चाहें तो अपने हाथों से भी निकाल सकते हैं।
वो साइड से नहीं हुआ देखो, बेकिंग सोडा।
मैंने यहाँ पर टूथपिक का यूज़ किया है। ये इससे अच्छे से इसमें ये कवर हो जाएंगे बैटर में। और इसके बाद में हमें जस्ट उसके बाद सीधा इसे ब्रेड क्रम्स में कोट करना है। इसी वजह से हमारे ये जो रिंग्स होंगे ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनेंगे।
नहीं, डायरेक्ट तेल में डालते हैं जब इनको ऐसे प्लेट में उसमें से निकाल लेते हैं।
तो आप इसे ब्रेड क्रम्स में ज़रूर कोट कीजिए। एक एक करके मैंने ये सारे इसी तरीके से कोट कर लिए हैं, पहले बैटर में, उसके बाद में ब्रेड क्रम्स में।
करने के बाद फिफ्टीन सेकंड से बंद कर दो गैस को।
अगर आपके पास इस वक्त ब्रेड क्रम्स ना हो तो आप इसमें थोड़ा सा अरारोट का घोल उसके अंदर भी डबो सकते हैं। इसके बाद में तेल को गरम कीजिए, मीडियम हॉट ऑयल होना चाहिए यहाँ पे, और सारे रिंग्स को थोड़े-थोड़े करके आप फ्राई कर लीजिए।
पहले का मोबाइल बता पकड़ के करो बता।
एक बैच मैंने यहाँ पे डाला था, क्योंकि थोड़े से ये बड़े होते हैं रिंग्स तो मैंने यहाँ पे चार ही डाले हैं। आपकी कढ़ाई अगर बड़ी है तो आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं। ये एक बैच हमारा बनकर तैयार हो गया है, दूसरा भी मैंने डाल दिया है, ये दूसरा भी बनकर तैयार हो गया है। ज़्यादा टाइम इसमें नहीं लगेगा, ये झटपट बनकर तैयार हो जाते हैं। मुश्किल से इसे पाँच से छः मिनट लगेगी, ज़्यादा टाइम इसमें बिल्कुल नहीं लगेगा। चाय के साथ इसे गर्मा-गर्म सर्व कीजिए। ये चटनी जो मैंने यहाँ पे रखी है ये भी आप मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर देख सकते हैं। पकौड़ों के साथ, मोमोज़ के साथ, सभी के साथ ये चटनी कैरी की जा सकती है, तो आप इसे ज़रूर चेक कीजिए। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने इसका लिंक दे दिया है।
ये देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बने हैं ये, खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। बच्चे को आप, कई बार बच्चा होता है वो पकौड़ा नहीं खाता है, पर ये चीज़ ज़रूर खाएंगे, I am sure. आप घर पर ज़रूर बनाइए और ट्राई कीजिए। और अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक का बटन ज़रूर दबाइए। और अगर आपको कुछ मुझसे पूछना हो तो कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए फ्रेंड्स, मैं आपके कमेंट का जवाब ज़रूर दूंगी। Okay friends, thank you.